नमस्कार आर्ती की रिसुमी में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं पालक का निमोना यह बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही सरल रेसिपी है यह हमने लिए है पालक दोकर और यह है आलू और यह प्याच अद्रक लासन और हरी मिर्च और टोमाटर अब हम गैस कौन करेंगे गैस पर रखेंगे कढ़ाई और इसमें रख देंगे जो हमने तीन से चार आलू काट के लिए हैं मोटे पीस और उसके बाद धुले हुए फ्र रखें पर और दोबने हैं हम ने फेटें तेली हमहारा को तो पालोम ऐना हुए है यह यारे हैं क्रसल प्याच के बादिया है मैं बड़ी प्याच का तरका लगा दिया है और दूसरी तरफ हमने कड़ाई में जो आलू पने बॉइल किये थे वह अच्छे से गोल्डन ब्राउंड कर लेंगे और यह है पेस्ट तड़का हमारा तयार हो चुका है पक्के उसमें हमने डाल दिया है पेस्ट जो पालक के निमोना के लिए बना के रखा था और यह बॉइल आलू है इन्हें हम शोलो फ्राइ कर लेंगे गुल्डन कलर जब तक आ जाता हिन पर और इधर हमारा जो हमने ग्रेवी के लिए मसाले तयार की थे वो भी हमारे एक तरह से तयार हो चुके हैं पक्के और हमने इसमें मटर भी डाली है आप अगर पसंद करते हो तो डालें और इसमें हमने थ्वड़ा सा नमक डाल दिया है ताकि मटर हमारे अच्छे से पक जाएं कि इसमें पानी तो डालना नहीं है, मटर को भी पकाना है, साथ के साथ मसाला भी बुनना है, तो हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसे हम धकन लगाकर थोड़ी दिर के लिए छोड़ देंगे और आप देख सकते हैं मसाले से हमारे तेल बाहर आ गया है और मटर भी हमारी पक चुकी है हमने इसे तीन से चार मिनिट तक ऐसे ही ढखका रख दिया था बढ़ी अच्छी खुश्बुहारी मसाले से और अब हम इसमें सूखे मसाले जैसे की हल्दी पाउडर दो चमच और धन्या पाउडर भी डालेंगे दो चमच थोड़ा सा गरम मसाला इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने पालक का पेस्ट बना के रखा था इसे भी मिला लेंगे आप गाड़ा या पतला अपने पसमी के हिसाब से करें हम जादा पतला हमारे गर में कोई नहीं पसमी करता तो हमने इसे गाड़ागी बनाते हैं और नमक स्वादनस्वार क्योंकि हमने नमक मसाला जब पक रहा था और मटर तब भी थोड़ा सा यूच किया था ये बनाने में बहुत ही आसान और बहुत सरहल बिधी है रेसिपी और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट मटर और अलू आपके पसंद के ओपर है आप डालना चाहे तो डालें ना डालना चाहे तो ना डालें और मसाले में हमने जैसे कि आपको दिखाया था हरी मिर्च, अद्रक के टुकडे, लसन और प्याज टमाटर और हरी धनिया भी हमने यूच की थी आप चाहें तो हरी धनिया इस्तमाल करें या ना करें इससे स्वाद भी ज्यादा पढ़ता है और टेस्ट भी और ग्रेवी एक बार जरूर बना और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को अगर पसंद आया तो लाइक करें और शेयर करें और हमें कमेंट करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी एक बार जरूर बना करें हमारा वीडियो लाश्ट तक देखने लिए आपको बहुत धन्यवाद।